Hey guys, hi, this is Abhishek, master teacher of physics at Vedantu. कैसी चली बच्चों जिंदगी, कैसे हो मेरे शेरो शेरनियों? आज मैं आपके सामने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन लेकर आया हूं। आप में से जब भी आप कोई एक एग्जामिनेशन देते हो तो आप में से बहुत सारे बच्चे ये सोचते होंगे कि भाई कभी-कभी कुछ सवाल देखकर डर जाते होंगे, क्योंकि वो सवाल शायद आपके बाउंसर जाता होगा, सवाल में जो अंग्रेजी लिखी है वही समझ नहीं आती होगी, है ना, और कॉन्सेप्ट तो फिर छोड़ ही दो। ऐसे सवालों को हम कहते हैं हॉट्स क्वेश्चन, जिसका फुल फॉर्म होता है higher order thinking skill question. जैसे अगर आपके हम बोर्ड एग्जामिनेशन की बात करेंगे तो बोर्ड एग्जामिनेशन में भी हमेशा इजी टू मीडियम सवाल ही आते हैं। पंद्रह सेट का पेपर बनता है जिसमें से आपको कोई भी सेट मिल सकता है और वो हमेशा इजी टू मीडियम होते हैं। लेकिन कुछ कुछ सेट में कुछ ऐसे अतरंगी सवाल होते हैं जो देखकर हमें समझ नहीं आते, और वो अतरंगी सवालों से बचने के लिए आज का ये आपका प्यारा सेशन है, लाइट चैप्टर से हॉट सवाल हम करने वाले हैं, जो मोस्ट प्रोबेबली आपके आने वाले Periodic Test में, मिड टर्म्स में या प्री बोर्ड्स में आ सकते हैं। तो इस वीडियो को एंड तक देखना, छोटा सा वीडियो होगा पंद्रह से बीस मिनट का, आपको जरूर अच्छा लगेगा लगेगा तो please make sure to hit the like button, share this video and subscribe to the channel immediately, क्योंकि टेंथ के लिए बेटा ये हमारा नया चैनल है और इस नए चैनल पे हम फोड़ते चले जाएंगे, जैसे हमने अभी ऑलरेडी फोड़ना शुरू कर दिया है। ठीक है, चलिए फिर शुरुआत करते हैं, सीधा मुद्दे पर आते हैं और सीधा हम सवाल से शुरू करेंगे। ठीक है बेटा, अब इन सवालों को देखकर आपको लगेगा कि सर जी इनको सॉल्व भी करना था क्या, कि कैसे करना होता है, आप बता देते तो सही होता है ना। तो अभी हम वही करने वाले हैं। आ, यहाँ पर साइड वाइड में आना तो चाहिए था, आ नहीं रहा, पर कोई बात नहीं, यहाँ पर आएगा, यहाँ पर भी नहीं आ रहा। ओए होए होए, क्या हो गया जिंदगी में। एक सेकंड रुक जाओ बच्चों, थोड़ा सा मैं इसको सॉर्ट कर देता हूँ, है ना। हाँ ठीक है, अब बराबर आ रही है। ये वीडियो का है ऑन इसमें, हाँ हमको ये पेन चाहिए, पेन आ गया, ठीक है, चलो अब आगे बढ़ते हैं, सॉल्व करते हैं फिर। ठीक है, सबका ध्यान यहाँ पर, बहुत सिंपल सा सवाल आपके सामने है। If the image form by, और देखो अब ये दो हज़ार पंद्रह का सवाल है, ठीक है बेटा, आप देख रहे हो ये दो हज़ार पंद्रह का सवाल है, ये, ये दो हज़ार पंद्रह का सवाल है जो हमें याद रखना है। क्या है सवाल? If the image form by a mirror for all positions of the object placed in front of it is always erect and diminished. और आप देखोगे इसमें आपके कॉम्पिटेंसी का भी बहुत इन्वॉल्वमेंट है, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस भी यहाँ पर कवर अप हो रहे हैं। ठीक है भाई, ऐसा एक इमेज बन रहा है, मतलब जब हम मिरर के सामने कहीं पे भी ऑब्जेक्ट को रखते हैं तो इमेज हमेशा इरेक्ट और डिमिनिश्ड बन रहा है। अब सवाल आपसे ये कि भाई ये कौन सा टाइप ऑफ मिरर है, ये कौन सा टाइप ऑफ मिरर है, क्या ये प्लेन है, कॉन्केव है, कॉन्वेक्स है? अब आपको यहां पर हमेशा याद रखनी है कि भाई प्लेन मिरर का जो इमेज होता है, जो आप हर दिन आईना देखते हो, वो हूबहू एक जैसे होता है आपके ऑब्जेक्ट जैसे। यानी कि अगर आपका ऑब्जेक्ट का हाइट पांच मीटर है तो आपके इमेज का हाइट भी पांच मीटर ही होगा, वो छोटा नहीं बनता है, वो सेम साइज बनती है। तो ये प्लेन मिरर नहीं हो सकता। कॉन्केव मिरर है ये नहीं, क्यों? क्योंकि कॉन्केव मिरर का जो वर्चुअल इमेज होता है वो हमेशा एनलार्ज्ड इमेज बनता है बेटा, हमेशा बड़ा बनता है। ये कॉन्केव मिरर की प्रॉपर्टी है, इसको याद रखना है हमें। और एक ही मिरर है जिसका जो वर्चुअल इमेज होता है वो छोटा बनता है, और वो है आपका कॉन्वेक्स मिरर, जिसको आप याद रखोगे ऐसे।
अगर आप vedantu का वेद याद रखते हो ना तो virtual erect and diminished image बनती है और वो वेद आपके कॉन्वेक्स मिरर की प्रॉपर्टी होती है, कॉन्केव लेंस की भी प्रॉपर्टी होती है। बात समझ में आ गई? ठीक है, तो ये कौन सा मिरर होगा? ये डेफिनेटली आपका पहला जवाब होना चाहिए भाई, ये तो डेफिनेटली कॉन्वेक्स मिरर है आपका। ठीक है, आपने नोट डाउन कर लिया। अब बात करते हैं दूसरा सवाल क्या है। Draw a diagram to justify your answer. Where and why do we generally use this type of mirror? Where and why तो हम बाद में आते हैं, पहले draw a ray diagram to justify your answer. अब यहां पर जस्टिफाई करने के लिए आप क्या करोगे, कॉन्वेक्स मिरर का रे डायग्राम बनाओगे, बट वो जस्टिफिकेशन नहीं होगी। क्यों भाई? एक डायग्राम बना देने से थोड़ी जस्टिफाई होगा कि भाई किसी भी पोजीशन में रख लो तो इमेज आपकी हमेशा वर्चुअल इरेक्ट बनती है। तो एक डायग्राम नहीं, दो डायग्राम बनाने डिफरेंट डिफरेंट पोजीशंस पे। बात समझ में आ रही है? तो आप पहले क्या करोगे, पहले आपने एक कॉन्वेक्स मिरर बनाया, ठीक है, फिर एक और कॉन्वेक्स मिरर बनाया, ठीक है। अब इसको बोलोगे ये है मेरा डायग्राम नंबर वन, ये है मेरा डायग्राम नंबर टू, आप ऐसे बोलोगे। फिर ये जाएगी आपकी पोल, पोल के बाद पीछे होगा आपका फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर, और वैसे यहां पर होगी पोल और ये होगा आपका फोकस और ये होगा आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है। यहां पर आप रखोगे कि आपका ऑब्जेक्ट कहां पर, आपका ऑब्जेक्ट यहां पर है जो आपके मिरर से इतना दूर है, और यहां पर आपका ऑब्जेक्ट थोड़ा और मिरर के पास आ गया होगा। मतलब आपने दो different positions of the object के लिए बनाया है आपका इमेज, और आप इसके थ्रू दर्शाओगे कि कैसे मेरे ऑब्जेक्ट की पोजीशन के बदल जाने से भी मेरा इमेज हमेशा वर्चुअल और डिमिनिश्ड ही, इरेक्ट और डिमिनिश्ड ही होगा। ये समझना हमें जरूरी है, ठीक है। चलिए एक काम करते हैं, आजा आजा, हाँ भाई साहब, यार ये तो दिक्कत दे रहा है आज मेरे को, अरे आज तो मेरे को बहुत दिक्कत दे रहा है, पता नहीं क्या हो गया अचानक से इसको, ठीक है। अब यहां पर देखो ध्यान से, तो ये क्या होगा भाई, ये रे गई सीधी, फिर क्या होगी, ये कॉन्वेक्स मिरर जो होता है डाइवर्जिंग मिरर होता है, तो ये थोड़ा सा डाइवर्ज आउट हो जाता है। अब इस रे को मैं पीछे ले जाऊंगा तो फोकस के थ्रू पास होगी। एक रे को मैं सेंटर ऑफ कर्वेचर के थ्रू पास करवाने की कोशिश करूंगा तो वो रिट्रेस कर जाती है। बस इन्हीं दो रेस का इस्तेमाल करना। आप देखो ये दोनों के दोनों रिफ्लेक्टेड रेस यहां इंटरसेक्ट करते हैं और आपको किस टाइप का इमेज मिला हुआ है, virtual erect and diminished type का इमेज मिल गया यहाँ पे, ठीक है। अब सेम यहां पर बनाने की कोशिश करते हैं, ये रे सीधी गई और क्या होगा, फोकस के थ्रू ऐसे पास होगा। सेंटर ऑफ कर्वेचर बनाऊंगा तो मैं ऐसे ऐसे निकलेगी जो रिट्रेस कर जाएगी। आप देखो इनका भी इंटरसेक्शन यहीं पे हुआ है और आपका इमेज हमेशा वर्चुअल इरेक्ट एंड डिमिनिश्ड है। इसके बाद फिर आप बोलोगे looking at diagram number one and diagram number two, with the change in object distance the image still remains erect and diminished, hence proven. ऐसे लिखकर फिर आप आगे बढ़ोगे तीसरे सवाल की तरफ, ठीक है। समझ में आ गई बात, बहुत इंपॉर्टेंट। अब आपका आता है तीसरा सवाल का जवाब। क्या है भाई तीसरा सवाल?
Where and why do we generally use this type of mirror? Where do we use? बहुत सारे हैं कॉन्वेक्स मिरर के यूसेस, कौन-कौन से भाई? आपका rear view mirror of the car है, जंक्शन मिरर्स है, शॉपिंग मॉल मिरर है, आपके स्ट्रीट लाइट का मिरर है, बहुत सारी चीजें आप कुछ भी कर सकते हो। लेकिन इन सब में कॉन्वेक्स मिरर का इस्तेमाल होता क्यों है? मेजर रीजन है, रियर व्यू मिरर लिख देते हैं, ठीक है, एक एग्जांपल। मेजर रीजन आपका क्या है? मेजर रीजन है इन सारे केसेस में कि कॉन्वेक्स मिरर आपको एक वाइडर फील्ड ऑफ विजन देता है। क्या देता है? वाइडर फील्ड ऑफ विजन। ये आपने बार बार सुन लिया होगा, इसका मतलब क्या होता है? यानी कि मान लीजिए आपका कॉन्वेक्स मिरर है, ठीक है, यहां से कोई आदमी खड़ा हुआ है वो भी आपको दिख जाएगा, यहां कुछ खड़ा हुआ है आपके लिए तो वो भी आपको दिख जाएगा। अगर आप यहां से देख रहे हो या आपकी आंखें हैं तो इतना जो ये कॉन्वेक्स मिरर का जो वाइड है ना, जो ये व्यूअरशिप है वो आपको पूरी की पूरी दिख जाती है। कॉन्केव मिरर क्या होता है? कॉन्केव मिरर ऐसे उल्टा बनता है, तो ये जो लाइट रे आती है वो यही कन्वर्ज हो जाती है, आपकी आंखों में नहीं पहुंचती है। आप समझ रहे हो? ये सीधी आएगी तब आपके आंखों में आएगी, वरना ये ये व्यू वहां पर नहीं मिलता। प्लेन मिरर में क्या होती है? प्लेन में लाइट रे आती है ऐसे निकल जाती है। तो ये कॉन्केव और प्लेन में नहीं होता, वाइडर फील्ड ऑफ विजन आपका सिर्फ कॉन्वेक्स मिरर में होता है, वो उसका मेन रीजन है। तो ये सवाल जो अभी आपने किया ये पांच मार्क का सवाल है, प्रॉपर पांच मार्क का हॉट क्वेश्चन, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं इसी बात से और क्वेश्चन नंबर टू पर आते हैं। चलो आ जाओ। हाँ भाई, हाँ क्वेश्चन और जवाब मैंने दे दिया। और ये तो भाई बहुत ही प्यारा सवाल, बहुत ही बहुत ही ज्यादा प्यारा सवाल, ध्यान से देखना इसको बेटा, बहुत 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 इंपॉर्टेंट। अरे भाई साहब, हाँ ठीक है, एक सेकंड रुक जाओ बच्चों, मैं इसको ठीक कर देता हूँ थोड़ा, पता नहीं क्या हुआ है, है ना यार, अभी भी नीचे आ रहा है, नीचे का है आ रहा है, इसको ऊपर आना चाहिए। यहाँ पर वीडियो नहीं चाहिए हमको, हमको एडिट करना है। हम्म ठीक है, कोई बात नहीं, यहीं से उठा लेते हैं। चलो आ जाओ, अब तो हम सब सामने रखा हुआ है, ठीक है। So nature, size and position of an image of an object produced by a lens or mirror are as shown below. Identify the lens, mirror X in each case and draw the corresponding complete ray diagram. Size of the object about half of the image. अच्छा, size of the object about half of the image, ठीक है। अब इसको यहाँ पे ध्यान से देखना बेटा, बहुत ही बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल। इसको देखकर आपको समझ तो आ गया होगा कि भाई इसमें घपला है, ठीक है। देखो यहाँ पर हुआ क्या है, एक्स एक मिरर है या लेंस है, एक्स एक मिरर या लेंस है, पता नहीं हमें क्या है, मिरर है या लेंस है पता नहीं।
ऑब्जेक्ट यहाँ पर है, इमेज यहाँ पर बन रही है और उल्टी बन रही है, इन्वर्टेड बन रहा है, इन्वर्टेड यहाँ पर इमेज आपका बन रहा है। ओके, और यहाँ पर अगर हम देखेंगे ऑब्जेक्ट यहाँ पर है और ये आपका इमेज सीधी बन रही है और मिरर यहाँ, मिरर या लेंस यहाँ पर है और यहाँ पर आप देखोगे वर्चुअल इमेज बन रही है। तो यहाँ पर आपको देखकर समझ जाना है कि ये मिरर कौन सा है या लेंस कौन सा है। इसमें आपको प्रो होना पड़ेगा। रे डायग्राम्स में अगर आप प्रो हो जाओ, मिरर और लेंसेज में प्रो हो जाओ, तभी आप ऐसे सवाल कर पाओगे। मुझे पूरा यकीन है कि आप ऐसे सवाल कर सकते हो आराम से। ठीक है, मैं बताता हूं इसको कैसे करना होता है। सबसे पहले जैसे आप देखते हो कि भाई इमेज इन्वर्टेड बनी हुई है, तो इससे समझ जाना है आपको कि भाई ये डेफिनेटली या तो एक कॉन्केव मिरर है या तो एक कॉन्वेक्स लेंस है, ये आपको समझ जाना है। ठीक है, या तो एक कॉन्केव मिरर है या कॉन्वेक्स लेंस है। क्यों? क्योंकि सिर्फ और सिर्फ कॉन्केव मिरर या कॉन्वेक्स लेंस एक रियल इन्वर्टेड इमेज बना सकती है। ये एक रियल इन्वर्टेड इमेज होता है तो ये रियल इमेज है। बात समझ में आ गई? ठीक है, अब यहां पर ये मिरर है या लेंस है? भाई अगर मिरर होता तो जिस साइड में ऑब्जेक्ट रखा हुआ है उसी साइड में इमेज बनती है ना, जिस साइड में ऑब्जेक्ट रखा हुआ है उसी साइड में इमेज बनती, क्योंकि रिफ्लेक्शन हो रही है। लेकिन यहां पर उसके ऑपोजिट साइड में इमेज बन रही है, तो डेफिनेटली यहां पर एक कॉन्वेक्स लेंस को होना पड़ेगा। करेक्ट है? तो इसका डायग्राम बना के देख लें। तो इसका डायग्राम अगर हम बनाएंगे तो हमारा ये कॉन्वेक्स लेंस है मान लीजिए, ठीक है, ये हमारा ऑप्टिकल सेंटर है, ये मेरा F1 है, ये मेरा 2F1 है, ये मेरा F2 हो गया, ये मेरा 2F2 हो गया। और क्लियरली मुझे लग रहा है कि यहाँ पर मेरा ऑब्जेक्ट जो है बिटवीन F1 and 2F1 रखा हुआ है। ये मेरी लाइट रे आई, फोकस के थ्रू पास हुई, दूसरी रे ऑप्टिकल सेंटर के थ्रू गई और मेरा इंटरसेक्शन यहाँ पर हुआ। एग्जैक्टली ये सेम इमेज बनी वहां पे, है ना, क्योंकि भाई मेरा ऑब्जेक्ट डिस्टेंस आप देखोगे मेरे मिरर लेंस से बहुत छोटा है as compare to my image distance. Image बहुत दूर है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस बहुत कम है, तो यही एक इमेज मेरे लिए सेंस बनाता है, यही इमेज, यही रे डायग्राम मेरे लिए सेंस बनाता है। तो ये मेरा करेक्ट आंसर यहां पर हो जाता है। ठीक है, अब बात करते हैं इसकी वर्चुअल इमेज है। अब वर्चुअल इमेज मुझे एक कॉन्वेक्स मिरर भी दे सकता है, ठीक है, एक कॉन्वेक्स मिरर भी दे सकता है, एक कॉन्केव मिरर भी दे सकता है, कॉन्केव मिरर भी एक वर्चुअल इमेज दे सकता है ना, परफेक्ट। और मुझे कॉन्केव लेंस भी एक वर्चुअल इमेज दे सकता है। इन तीनों में से कोई भी दे सकता है। अब यहां पर हम आइडेंटिफाई करें कैसे करें कि भाई कौन सा यहां पर इस्तेमाल हुआ है। सबसे पहले, सबसे पहले हम देखेंगे कि भाई यहाँ पे इमेज जो बनी है वो कैसी है। आप देखोगे मेरा ऑब्जेक्ट का साइज इतना है लेकिन मेरा इमेज बड़ा बना है, देख रहे हो मेरा इमेज बड़ा बना है। एक वर्चुअल इमेज बड़ी कभी भी कॉन्वेक्स मिरर से नहीं बनती है। वर्चुअल एंड डिमिनिश्ड इमेज होता है हमेशा कॉन्वेक्स मिरर में। हमने इसके पहले के सवाल में यही पढ़ा है ना, समझ में आ गया? ठीक है, तो कॉन्वेक्स मिरर तो बिल्कुल नहीं है। और यही सेम इमेज प्रॉपर्टी होती है कॉन्केव लेंस की भी। कॉन्केव लेंस और कॉन्वेक्स मिरर हमेशा virtual erect and diminished image ही बनाता है। तो यानी के पास आपके पास एक ही ऑप्शन बच गया है कि ये कॉन्केव मिरर होना पड़ेगा, क्योंकि कॉन्केव मिरर ही सिर्फ हमेशा एक वर्चुअल इरेक्ट और एनलार्ज्ड इमेज देती है। तो यहां पर मुझे रखना पड़ेगा एक कॉन्केव मिरर। कॉन्केव मिरर में रख दूंगा तो फिर मेरा image virtual erect and enlarge बन जाएगा। इसका डायग्राम मैं बना के दिखा देता हूं आपको। ये आपका कॉन्केव मिरर है, ये पोल है और वर्चुअल इमेज बनाना है तो मेरा जो ऑब्जेक्ट है फोकस और पोल के बीच में होना चाहिए। लाइट रे गई सीधी, रिफ्रैक्ट कर गई, सॉरी रिफ्लेक्ट कर गई, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर से निकला, रिट्रेस कर गया, दोनों का प्रोजेक्ट बैक करेंगे तो यहाँ पर इंटरसेक्शन होगा। आप देखोगे सेम इमेज बनी हुई है, यहाँ पे ऑब्जेक्ट, यहाँ पर इमेज, वहां पे ऑब्जेक्ट, वहां पे इमेज, वहां पे। देख रहे हो कितना प्यारा सवाल था, है ना, कितना प्यारा सवाल। तीन मार्क का सवाल है ये, डेढ़ डेढ़ मार्क्स दोनों डायग्राम के लिए आपको मिलेंगे आइडेंटिफिकेशन मिलने के लिए। इतना प्यारा सवाल, मजा आके देख रहे हैं, ठीक है। चलो आप आगे बढ़ते हैं और आते हैं हमारे cbse 2011 और 2015 के बहुत ही खूबसूरत सवाल की तरफ। तो इसको देखिए ध्यान से, बहुत मजा आएगा, ठीक है बेटा, बहुत प्यारा सवाल है, देखो ध्यान से। A thin converging lens forms a real magnified image. A thin converging lens forms a real magnified image, a virtual magnified image. तो यानी कि अगर एक कन्वर्जिंग लेंस, पहले मैं तो आपको दे दिया कन्वर्जिंग, कन्वर्जिंग मतलब ये हो गया कॉन्वेक्स, कन्वर्जिंग लेंस होती है कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है, आपको दे दिया, सीधा बोल दिया कि कॉन्वेक्स लेंस है। कॉन्वेक्स लेंस दोनों रियल मैग्नीफाइड इमेज और वर्चुअल मैग्नीफाइड इमेज बना सकता है कॉन्केव मिरर की तरह। क्लियर करो एकदम, ठीक है। अब आगे, of an object placed in front of it, write the positions of the objects in each case. आपको सिर्फ लिखना है, आपको बनाना नहीं है, आपको सिर्फ लिखना है कि भाई कहां कहां पर मुझे एक रियल मैग्नीफाइड इमेज और वर्चुअल मैग्नीफाइड इमेज मिल सकती है, है ना। बहुत सिंपल सवाल है भाई। रियल मैग्नीफाइड इमेज कब मिलेगी कॉन्वेक्स लेंस में? जो आपका object between F1 and 2F1 होगा, जैसे हमारे ये वाला केस था, बिटवीन F1 and 2F1 रखा हुआ है, इमेज देखिए रियल और मैग्नीफाइड मिली हुई है, है ना। वर्चुअल मैग्नीफाइड के लिए कहां मिलेगा? अगर आपका object between F1 and optical centre रखेगी तब वर्चुअल इमेज मिलेगी आपको, है ना। बहुत बढ़िया, जिनको रे डायग्राम नहीं पता ये याद रहना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो यानी कि आप लिख सकते हो बिटवीन F1 and 2F1 जब मेरा ऑब्जेक्ट होगा तब मेरे लिए एक रियल और मैग्नीफाइड इमेज बन जाएगी। अब बहुत सारे आप में से पूछेंगे, जिन्होंने थोड़ा पढ़ा हुआ है, आप पूछोगे मुझसे, सर जब मेरा ऑब्जेक्ट फोकस पे होता है तब भी तो एक रियल और मैग्नीफाइड इमेज बनती है। बिल्कुल सही बेटा, आप बिल्कुल सही कह रहे हो, इसमें कोई गलती नहीं है, बट मैं आपको लिखने के लिए सजेस्ट नहीं करूंगा। क्यों नहीं करूंगा? क्योंकि वहां पर जो इमेज बनती है आप भी एग्री करोगे कि वो रियल और हाईली मैग्नीफाइड बनती है। यहां पर हाईली मैग्नीफाइड नहीं बोला हुआ है, वहां पर आपकी जो इमेज की जो क्या कहते हैं ये होती है, हाइट होती है, वो इन्फिनाइट होती है। तो आप एग्री करो कि हाँ चलो वहां पर हाईली मैग्नीफाइड बन रही है, हाईली मैग्नीफाइड नहीं पूछा है, लेकिन आप इसके साथ उसको लिख भी दोगे ना तब भी आपके कोई मार्क्स नहीं काटेगा। और यहां पर वर्चुअल इमेज बनाने के लिए between F1 and optical centre होना चाहिए ताकि आपका एक वर्चुअल और मैग्नीफाइड इमेज बन पाए। पहला सवाल खत्म हो गया, दूसरा सवाल करते हैं। Draw labelled ray diagram to show the image formation in each case. बनाना ही है भाई डायग्राम, तो फिर इतना सस्पेंस क्यों दिया, पहले ही बना देते हैं हम, है ना, पहले ही बना देते। चलिए बी की बात करते हैं, ठीक है। तो हमने कॉन्वेक्स लेंस उठाया, दो कॉन्वेक्स लेंस बनाना है हमें यहाँ पर। चलो दो कॉन्वेक्स लेंस बना लेते हैं।
ठीक है, ओके, तो अब लंबा बनाना है। हाँ, ये हो गया ऑप्टिकल सेंटर, ये आपका एफ वन, ये आपका टू एफ वन, ये एफ टू, ये टू एफ टू, सेम यहाँ पर, अ, टू एफ वन, ये एफ वन, ये ऑप्टिकल सेंटर, ये एफ टू, ये टू एफ टू बना दिया हमने, ठीक है। तो पहले में हमारा जो ऑब्जेक्ट है between F one and two F one है, रे गई सीधी एफ टू के थ्रू निकली, दूसरे जो ऑप्टिकल सेंटर के थ्रू गई और यहाँ पे होगा आपका intersection, real magnified and, uh, you know, uh, uh, inverted image. दूसरा आपका यहाँ पर एफ वन और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में है, ये रे गई पैरेलल एफ टू के थ्रू निकल जाएगी, दूसरी रे आपकी ऑप्टिकल सेंटर के थ्रू निकलेगी। अरे सॉरी, एक सेकंड बच्चों, यार यार आज बहुत दिक्कत दे रहा है यार। हम्म, ठीक है, ये वाली जो है लाइन मैंने गलत बना दी थी, ठीक है, ये वाली जो लाइन थी मेरी गलत बन गई, ओ my God. ठीक है, ये रे ऑप्टिकल सेंटर तो निकली, आप देखो कि ये दोनों डाइवर्ज आउट हो रहे हैं तो कन्वर्ज नहीं होंगे तो रियल इमेज नहीं बनेगी, लेंस के पीछे ले जाएँगे तो कन्वर्ज हो जाएगी, ये आपकी virtual erect and enlarged image बन गई, परफेक्ट। तो आपका ए भी हो गया, बी भी हो गया, बोलो बल्ले बल्ले, ठीक है। सी पार्ट क्या कहता है, how will the following be affected on cutting this lens into two halves. ये है इसका एक्चुअल हॉट्स वाला पार्ट। क्या है भाई, how will the following will be affected on cutting this lens into two halves along the principal axis. ओ हो हो, यानी कि अगर हम इन दोनों लेंसेज को आधे से काट दें तो फिर क्या फर्क पड़ेगा। Focal length, intensity of the image form by half lens. मतलब बेसिकली आप देख रहे हो कि भाई इन दोनों को अगर मैं हाफ काट दूँगा, आधा आधा काट दूँ तो क्या फर्क पड़ेगा। The answer to that question is, क्या फर्क पड़ेगा भाई, सोच के देखो, दिमाग लगाओ। अगर मैं इन लेंस का आधा आधा पार्ट काट दूँ तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। Image will still be formed real and virtual, there will be no effect, there will be no effect except एक छोटी सी इफेक्ट पड़ेगी, एक्सेप्ट अब वो क्या है, क्या छोटी सी इफेक्ट यार, क्योंकि आधा लेंस अब रहा नहीं, यानी कि आधा Refraction अब हो नहीं रहा, यानी कि आधी रोशनी जो इस्तेमाल की जानी चाहिए थी इमेज बनने के लिए वो पहुँच नहीं रही, सिर्फ आधे पार्ट का रोशनी पहुँच रहा है इसलिए आपका इमेज बन पा रहा है, बाकी आधी रोशनी पहुँच नहीं रही, तो आपको जो इमेज बनेगा वो कम ब्राइट बनेगा, कम, उसके अंदर कम रोशनी होगी। तो क्या लिखोगे आप यहाँ पे, there will be no effect except the image form will be less bright, the image formed will be less bright, बस formed will be less bright, खत्म बात। देखो इतने अच्छे से मैं लिख कर दे रहा हूं भाई, ठीक है। टोटल पूरा 5 मार्क का सवाल है ये, यहाँ पर 1 मार्क्स मिल गए, यहाँ पर आपको 3 मार्क्स मिल गए, यहाँ पर 1 मार्क मिल गया, टोटल ये 5 मार्क का सवाल आपके लिए दे धनाधन धन हो गया, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। आ, हाँ, अब चौथे सवाल में जाने से पहले बेटा आपको ये सारे सवाल कैसे लगे, है ना। ये सवाल अगर आप आते आते अगर आपके Periodic Test में तो चक्कर तो नहीं आता, हो जाता ना, थोड़ा दिमाग लगता है लेकिन हो जाता। लेकिन मैं चाहता हूं कि आपका उतना भी वक्त बर्बाद ना हो आपके Periodic Test के दौरान। तो आप क्या करोगे, हमने ना आप लोगों के लिए बना दिया है फ्री Periodic Test का सीरीज, जहां पर साइंस के, मैथ्स के, एसएसटी के, इंग्लिश के, इन चारों सब्जेक्ट्स के पांच पांच टेस्ट पेपर्स हैं जो एग्जैक्टली आपके Periodic Test mid terms के फॉर्मेट में है विथ सॉल्यूशन। और वो सॉल्यूशन भी ऐसे हैं कि जितने मार्क्स का है उतने मार्क्स का सॉल्यूशन है, ना एक्स्ट्रा वर्ड ना कम वर्ड। फिजिक्स और मैथ्स में सारे के सारे स्टेप भी लिखे हुए हैं ताकि आपके स्टेप मार्किंग में मार्क्स ना कटे। और ये सारे के सारे टेस्ट पेपर्स आपको फ्री में हमारे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां पे लिंक होगा Periodic Test link, तो जाइए क्लिक करिए और फ्री में ले जाइए, कोई इशू नहीं है। आप अच्छे से पढ़ाई करो और इस Periodic Test से कितना हेल्प मिला मुझे बताना। इस Periodic Test में आपके पीवाईक्यूज भी इन्वॉल्व हैं, आपके मेजर जो रेफरेंस बुक्स हैं उनके भी सवाल इन्वॉल्व हैं, जैसे एस चंद हो गए, R D Sharma, R S Agarwal हो गए, एसएसटी के हो गए, इंग्लिश के हो गए, तो इन सबके सवाल भी इन्वॉल्व हैं। NCERT exemplar के सवाल हैं, NCERT के भी सवाल हैं, और हमारे साइड से, हमारे साइड से थोड़ा सा एंड में एक्स्ट्रा नमक वो है most expected questions from our end, वो भी उसमें, ठीक है। तो मिस आउट मत करो, जाओ अभी के अभी ले लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। फिर बाद में बोलना सर लिंक निकाल दिया आपने, मत बोलना ये, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं हमारे चौथे और पांचवें सवाल का, ठीक है बेटा। चलो आ जाओ, 2015 का सवाल क्या कह रहा है ये, Draw a label ray diagram to locate the image of an object formed by a convex lens of focal length 20 centimeter when the object is placed at 30 centimeter away from the lens. ठीक है, तो यहाँ पर आपको सिर्फ डायग्राम बनाने के लिए बोल रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। ये तीन मार्क का सवाल है जहां पर आपको आ, एक मार्क का आपको न्यूमेरिकल करना है। यहाँ पर ऑब्जेक्ट डिस्टेंस फोकल लेंथ दी गई है, आपको इमेज डिस्टेंस निकालनी है, फिर ही जाकर डायग्राम बनाना है, ठीक है। और बहुत सारे बच्चे मुझसे पूछते हैं जब ऐसा सवाल आए तो स्केल रख के बनाए क्या कि 20 सेंटीमीटर का फोकल लेंथ, 3 सेंटीमीटर का ये, नहीं नहीं बेटा, आप रफ डायग्राम बना दो, बस वहां पर मेंशन कर देना कि ये 20 सेंटीमीटर और 30 सेंटीमीटर, बस आपको स्केल से नहीं बनाना, ठीक है बेटा। चलो अब आगे बढ़ते हैं, एक बार इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो कॉन्वेक्स लेंस है, कॉन्वेक्स लेंस का लेंथ, फोकल लेंथ पॉजिटिव होता है, तो पॉजिटिव 20 सेंटीमीटर, साइन कन्वेंशन बेटा। ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमेशा नेगेटिव होती है तो माइनस थर्टी सेंटीमीटर। बस आपको अभी लेंस फॉर्मूला लगाना है, one upon F is equal to one upon V minus one upon U, ये लेंस फॉर्मूला हो गया, जहां पर आपको वी निकालनी है, यू को मैं यहां ले आऊंगा तो प्लस हो जाएगी, प्लस वन अपॉन यू, ठीक है। So one upon V will be equal to focal length कितनी है बेटा आपकी 20 है, और माइनस वन अपॉन यू कितनी है 30 है ना, ये माइनस वाला जो 30 का था वो मैंने ऊपर रख दिया। अब इसका एलसीएम निकाल दोगे, आपके, आपके तरीके से एलसीएम निकालिए, 30 माइनस ट्वेंटी तो हो गया आपका 10, और नीचे हो गया आपका 20 इंटू थर्टी, ये मेरा तरीका है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, तो 0 0 कट जाती है आपकी, बढ़िया। तो आपके पास वन बाई वी आ जाती है, वन डिवाइडेड बाई सिक्सटी, तो v will be equal to 60 centimetre. Perfect, यहाँ पे देख रहे हो आप, है ना, v कितनी हो गई 60 सेंटीमीटर की हो गई है। ये आपका रियल इमेज बना है कॉन्वेक्स लेंस के केस में, रियल ही बनना चाहिए था, है ना। क्यों बनना चाहिए रियल, देखो डायग्राम बनाएंगे तो समझ में आ जाएगा।
ये आपका ऑप्टिकल सेंटर है, ये F1 है, ये 2F1 है, ये F2 है, ये 2F2 है, ठीक है। ऑब्जेक्ट फोकल लेंथ कितनी है? फोकल लेंथ आप देख रहे हो 20 सेंटीमीटर की है, तो मेरी जो F1 है वो 20 सेंटीमीटर है, बस ऐसे लिख दिया आपने। तो बच्चों अगर F1 मेरा 20 20 सेंटीमीटर है तो मेरा 2F1 2F2 कितने पे होना चाहिए? डबल पे, 40 40, तो 2F मेरा 40 होगा और 2F2 मेरा 40 होगा, बराबर। अब ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कितनी है आप देखोगे, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस दी गई है सर, मेरा ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है 30 सेंटीमीटर। 30 नंबर जो है वो 20 और 40 के बीच में आता है, यानी कि मेरा ऑब्जेक्ट यहां पर होगा 30 सेंटीमीटर दूर। बोलो बल्ले बल्ले, ओ हो हो मजा आ गया। तो आप देख रहे हो, तो बेटा मेरा ऑब्जेक्ट कहां पर है? Between F1 and 2F1 है। तो मेरा इमेज कैसा बनना चाहिए? रियल एंड इन्वर्टेड ही बनना चाहिए, और कहां बनना चाहिए? बियॉन्ड 2F2 बनना चाहिए, है ना। ये हम जानते हैं, ये हमारा चौथा रे डायग्राम है, है कि नहीं, कॉन्वेक्स लेंस का। तो मेरा ये रे गया स्ट्रेट, निकलेगा मेरे फोकस के थ्रू, दूसरी रे ऑप्टिकल सेंटर के थ्रू जाएगी और यहां पर होगा मेरा कनेक्शन। ये बन गई मेरी इमेज, परफेक्ट। और मैं क्या बोलूंगा यहाँ पर डिस्टेंस कितनी आई है? 60 सेंटीमीटर। और देखो कितनी करेक्ट है वो, क्योंकि मेरी जो वैल्यू है वो 40 से ज्यादा होनी चाहिए थी। 40 पे तो मेरा 2F2 है, उसके बाद बना है ना मेरा इमेज, तो 60 पे बन गया मेरा इमेज, परफेक्ट है। पूरे मार्क्स आपको मिल जाएंगे इसमें, है ना। चलो बल्ले बल्ले, अब ये आया हमारा आखिरी सवाल आज का, fifth hot question which I have taken personally, क्योंकि ये पावर रिलेटेड सवाल है और पावर में आप लोगों को दिक्कत होती है, वो अभी मैं सॉल्व कर देता हूं, ठीक है बेटा, ध्यान से देखना। टू लेंसेज हैव पावर, तो ए में बोला गया है दो लेंसेज है, पावर है उनका 2 dioptre minus four dioptre, what is the nature and focal length of each lens, ठीक है। अब आपको कैसे याद करना है भाई, पावर दिया हुआ है 2 डायप्टर, तो आपको याद रखनी है, और पावर दी हुई है माइनस फोर डायप्टर, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि भाई अगर पावर जो है वो पॉजिटिव होती है तो वहां पर इस्तेमाल होता है कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है। और अगर कॉन्वेक्स लेंस इस्तेमाल हुआ है तो उस इंसान को है हाइपरमेट्रोपिया। ये पूरी की पूरी चीजें आपको याद रखनी है, ठीक है। पॉजिटिव है तो कॉन्वेक्स लेंस का इस्तेमाल हुआ है, कॉन्वेक्स लेंस हाइपरमेट्रोपिया ठीक करने के लिए होती है। मैं human eye the colourful world का भी मैं आपको समझा देता हूं यहाँ पर। और वैसे यानी कि आपको नजदीक का दिखता है, दूर का मतलब दूर का दिखता है, नजदीक का नहीं दिखता। इस मामले में अगर आपकी पावर नेगेटिव होती है तो फिर वो होगा कॉन्केव लेंस, ठीक है, कॉन्केव लेंस होगा। और कॉन्केव लेंस का इस्तेमाल हो रहा है तो फिर आपको मायोपिया है, ठीक है बेटा, फिर आपको मायोपिया है, याद रखिएगा। यानी कि मायोपिया को करेक्ट करने के लिए इस्तेमाल जो लेंस होता है उसकी फोकल लेंथ और पावर दोनों नेगेटिव होती है, हाइपरमेट्रोपिया के लिए पॉजिटिव होती है। इसको याद रखिए ताकि एग्जामिनेशन में कंफ्यूजन ना हो, ठीक है बेटा। ये हो गया। अब ये हमने नेचर बता दिया, नेचर के साथ अभी बताना है फोकल लेंथ कितनी है, है ना। बस power is equal to one upon F आपका फोकल लेंथ होता है। So focal length is equal to one upon P, focal length is equal to one upon two dioptre, तो कितना हो जाएगा भाई zero point five, zero point five metre, या तो फिर आप लिख दोगे इसको 50 सेंटीमीटर, जैसे भी आपको लिखना है। ये हो गया पहला। दूसरा आपका कितना है माइनस चार ना, so F is equal to one upon P, F is equal to one upon minus four dioptre, so F is equal to minus zero point two five metre. तो फोकल लेंथ आप लिख दोगे सर माइनस पच्चीस सेंटीमीटर आया हुआ है, खत्म, पहला पार्ट हो गया, बहुत ईजी, ठीक है। अब दूसरा पार्ट क्या कहता है, An object is kept at a distance of 100 centimeter for a lens of power minus four diopter, ठीक है, कैलकुलेट इमेज डिस्टेंस। अब देखो बेटा यहां पर ये बहुत सिंपल है, इसको देखिए कंफ्यूज मत हो जाना। इसमें पूछा क्या देखो एक बार, ठीक है, इसमें अरे यार हाँ इसमें क्या पूछा हुआ एक बार इसको ध्यान से देखिए, ठीक है। An object is kept at a distance of 100 centimeter for a lens of power minus four diopter. भाई माइनस फोर डायोप्टर है मतलब कौन सा लेंस है, कॉन्केव लेंस है, ठीक है। तो एक कॉन्केव लेंस के लिए बी पार्ट है, कॉन्केव लेंस के लिए आपको ऑब्जेक्ट डिस्टेंस दी गई है माइनस सौ सेंटीमीटर और फोकल लेंथ भी आपको दिया गया। कैसे भाई, पावर बोला है माइनस फोर डायोप्टर ना, फोकल लेंथ आपने निकाल दिया ऑलरेडी माइनस पच्चीस सेंटीमीटर, तो आपने फोकल लेंथ निकाल ली है माइनस पच्चीस सेंटीमीटर। आपको पूछा जा रहा है भाई इमेज डिस्टेंस निकालिए, नहीं निकाल सकते? निकाल सकते हो ना। लेंस फॉर्मूला क्या है, one upon F is equal to one upon V, आपका हो गया माइनस वन अपॉन यू, ये आपका लेंस फॉर्मूला है। वी निकालनी है तो यू को यहां ला जाओ, तो one upon V will be equal to one upon F plus one upon U हो गया। अब इसमें एफ और यू की वैल्यू डालिए और इसमें जो आपकी वी की वैल्यू आती है वो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, क्योंकि ये आपका आज का होमवर्क है, ठीक है बेटा। तो बस सिंपल सवाल कि कैसे पावर से आपको वैल्यू निकालनी है आपके इमेज डिस्टेंस की, समझ में आ गया, ठीक है बेटा। तो ये होमवर्क है आपका, इसका जवाब मेरे को दे धनाधन चाहिए आपके कमेंट सेक्शन में। और अगर आपको आज का ये प्यारा सेशन अच्छा लगा हो तो मेक श्योर करिए कि इस वीडियो को लाइक करें और ऐसे अमेजिंग सेशंस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आपको ऐसा ही धमाकेदार सेशन ह्यूमन आई के लिए चाहिए तो मुझे कमेंट्स में बताइए। अगर इस वीडियो में 50 कमेंट से ज्यादा आ जाते हैं within 24 hours of this video, तो मैं आप लोगों के लिए बच्चा फ्री में यूट्यूब पर ह्यूमन आई में बताऊंगा टॉप 5 हॉट्स क्वेश्चन, ठीक है। थैंक यू सो मच बच्चों। आपको ये भी याद दिलाता हूँ कि इस पूरे सेशन का नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे मिल जाएंगे और साथ ही साथ Periodic Test का टेस्ट सीरीज भी डिस्क्रिप्शन में मिस आउट मत करिएगा। मिलते हैं बच्चों, take care, enjoy life, stay home, stay safe and stay strong. Peace.